हेलो बच्चों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं last topic reproduction in animal, life cycle of insect की जो इंसेक्ट है, कीट पतंगे हैं, वो कैसे रिप्रोडक्शन करते हैं। Insect lay egg without which go through several stage to become to an adult insect. जो इंसेक्ट है वो क्या करते हैं, अंडे देते हैं और जो उनके अंडे बहुत सारी स्टेजेस से गुजरते हुए एक अडल्ट इंसेक्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। इस स्टेज को आप लोग क्या बोल देते हो, metamorphosis. The life cycle of a house fly, अगर हम मक्खी की बात करें जो घर में आपने देखी भी होगी, वो 4 स्टेजेज होती है बेटा उसकी लाइफ साइकिल की। A house fly lay 100 of egg at a time. एक समय में जो मक्खी होती है वो 100 एग देती है। जो एग है वो हैच, मतलब ये एग के अंदर से क्या निकल जाता है, लार्वा निकल जाता है। तो it is called a maggot. उस लार्वे को आप लोग क्या बोल देते हो, maggot. A maggot look like a worm without leg and wings. ये देखो आप इधर देख भी सकते हो कि ये हाउस फ्लाई है, अडल्ट हाउस फ्लाई, इसने एग दिए और ये मैगोट, ना तो इसके पास विंग्स है ना ही इसके पास किसी प्रकार की लेग है, इसको आप बोल देते हो maggot. After, after some time it convert into the pupa. कुछ दिनों के बाद ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है। वीक्स लेटर, कुछ सप्ताह बाद, a young house fly break open the cocoon. जो ये आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर से ये हाउस फ्लाई बाहर निकल जाती है। इसी प्रकार से हमने यहाँ पर देखा कि हाउस फ्लाई कैसे रिप्रोडक्शन करती है, कैसे कैसे स्टेजेस आती है। ऐसे ही बेटा बटरफ्लाई है and moth also develop through, through the same stages. इसी प्रकार से वो क्या करती हैं, रिप्रोडक्शन करती हैं। यहाँ पर आप, आपको दिखाई दे रहा है कि life cycle of a cockroach. देखिए एडल्ट कॉकरोच क्या देता है, एग देता है और ये किस में कन्वर्ट हो जाते हैं बेटा, निम्फ में। फिर कुछ वीक बाद वो किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, एडल्ट कॉकरोच में। देखते हैं क्या लिखा हुआ है, grasshopper and cockroach. Grasshopper जिसको आप हिंदी में बोल देते हो राम का घोड़ा, आपने खेतों के अंदर भी उड़ते हुए देखा होगा। Have 3 stages in their life cycle, 3 stages से गुजरता है। A young cockroach that develop from an egg, it is called nymph. पहले एग, एग आता है बेटा, फिर उसके बाद वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, निम्फ में। It do not have wings and shed in their skin several time before becoming an adult. ना तो बेटा उसके पास किसी प्रकार के विंग्स होते हैं और ना ही शेड्स होते हैं। फिर वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, this process is constantly shedding the old skin, it is known as moulting. शरीर से ओल्ड स्किन को बाहर निकालना क्या कहलाता है, मोल्टिंग। इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है the larva of a butterfly it is called a caterpillar. जो बटरफ्लाई का, जो, अ, तितलियों का जो लार्वा होता है उसको आप लोग क्या बोल देते हो, कैटरपिलर बोल देते हो। Okay, thank you.